हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप। इस वीडियो में हम बात करेंगे SL vs PAK Dream11 stats plus info, यानी श्रीलंका और पाकिस्तान के बीच में जो एशिया कप का मैच नंबर 12 है उसके बारे में बात करेंगे। दोस्तों यही टीम्स के बीच में आपको पता है एशिया कप का फाइनल भी होने वाला है, लेकिन ये मैच फाइनल का नहीं, ये ग्रुप स्टेज का मैच है। तो एक तरह से दोनों टीम्स यहाँ पे आपको हो सकता है कुछ एक्सपेरिमेंट्स करते दिख जाएं, जिस वजह से मैच थोड़ा रिस्की भी रह सकता है, लेकिन यही रिस्क ग्रैंड लीग के लिए ये मैच को बहुत इंटरेस्टिंग बना देगा। ठीक है, और आपको ये भी बताना चाहूँगा, जो लोग रेगुलर फैंटेसी प्लेयर्स हैं, जिन लोगों को फैंटेसी खेलने में मज़ा आता है, हमारे यहाँ पे 2,15,000 लोग जुड़ चुके हैं। आप हमारे टेलीग्राम में नहीं आए हो तो आप पहले ही बहुत लेट हो, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप टेलीग्राम में ज्वाइन हो जाओ। दुबई इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम में ये मैचेस हो रहे हैं। हॉट एंड ह्यूमिड कंडीशन है, 40 डिग्री के करीब टेम्परेचर है दोस्तों, आसान तो नहीं है इतनी गर्मी में खेलना। रात को थोड़ा बेहतर हो जाता है। पिच जो है थोड़ी सी फास्ट बॉलर्स को यहाँ पे हेल्प दे रही है, स्पेशली स्टार्ट में, लेकिन जो पहले घास थी वो कम हो गई है। इनफैक्ट जो कल मैच हुआ था, आपको पता है इंडिया ने बहुत बढ़िया रन करे थे अफगानिस्तान के सामने, उसी वाली सेम पिच पे, जो सेम पिच जो कल यूज़ हुई थी वो आज यूज़ होने वाली है, और फाइनल में एकदम न्यू पिच यूज़ होगी। तो ठीक है, यहाँ पे स्पिन को हल्की सी उसके हिसाब से सपोर्ट मिल सकती है। घास कम होगी होगी कल के मैच होने की वजह से, 40 ओवर खेले जा चुके हैं। यहाँ पे आप पहला मैच देख रहे हो जो श्रीलंका अफगानिस्तान का हुआ था, लो स्कोरिंग स्टार्ट हुआ था, इंडिया पाकिस्तान लो स्कोरिंग, फिर घास कम हो गई थी, इंडिया ने स्कोरिंग किया, बांग्लादेश श्रीलंका में स्कोरिंग हुआ, इंडिया पाक में स्कोरिंग हुआ, इंडिया श्रीलंका में हुआ, इंडिया अफगानिस्तान में हुआ। तो अगर आप देख रहे हो तो स्कोरिंग अब बेहतर हो गई है पहले के मुकाबले में। 83 में से दोस्तों यहाँ पे विकेट देखोगे 51 फास्ट को गई है, 26 स्पिन को और 6 रन आउट। आप देखोगे लगभग अगर एक विकेट स्पिनर ले रहा है तो 2 विकेट फास्ट निकल रहे हैं, ये लगभग एवरेज निकल के आ रही है। चेजिंग टीम यहाँ पे ज़्यादा जीती है, आप इसी एशिया कप में देख लो, चेजिंग टीम का ज़्यादा यहाँ पे दबाव रहा है। Barring India versus Afghanistan and India versus Hong Kong, chasing team नहीं जीत पाई है, यहाँ पे जीत पाई है इनफैक्ट। तो केवल ये इंडिया ने हांगकॉन्ग को जो मैच हराया था उसमें पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम जीती थी, और जो इंडिया ने यहाँ पे मैच यहाँ अफगानिस्तान को हराया उसमें, वरना हर मैच चेजिंग टीम ही लगातार यहाँ पे जीतती आई है पिछले कुछ मैचेस से। अभी दोस्तों यहाँ पे अगर आप देखोगे, ये कुछ जेनरिक स्टैट्स है जो मैंने एशिया कप से पहले के लिखे थे, लेकिन ये स्टैट्स में काफ़ी ज़्यादा आप कह सकते हो कि रन रेट कम आपको इसलिए दिख रहा है क्योंकि भाई यहाँ पे वीकर टीम्स ज़्यादा खेली हैं, ना कि ज़्यादा स्ट्रॉन्ग टीम्स। अभी पाकिस्तान श्रीलंका के हेड टू हेड की बात करते हैं दोस्तों, टी ट्वेंटी में 21 मैच खेले हैं, 13 बार पाकिस्तान जीती है, श्रीलंका जीती है 8 बार। ज़्यादातर ये मैचेस बहुत पहले के हैं, जैसे चांदीमल का आप देखोगे हेड टू हेड में हाईएस्ट स्कोरिंग है, 6 मैच में 158 रन, गुना तिलाका 158 अगेन, दोनों की यहाँ पे हाफ सेंचुरीज देखोगे दो दो हैं। शनाका के 8 मैच में 118, राजा पाक्सा 3 मैच 112, बाबर आजम 6 मैच 79। हसरंगा ने 3 मैच में 8 विकेट निकाले हैं, हसन अली ने 3 मैच में 6, शदाब ने 6 मैच में 4 और मोहम्मद हसनैन ने 2 मैच में 3 विकेट। पिछला जो हेड टू हेड रहा श्रीलंका पाकिस्तान का, वो श्रीलंका ने 13 रन से जीता था। और शादा फर्नांडो उस टाइम पे श्रीलंका के ओपनर या वन डाउन में आते थे, टॉप 3 पे खेलते थे, 78 not out किए थे। हरिस सोहेल 53, मोहम्मद आमिर 3 विकेट, हसरंगा 3 विकेट, कुमारा 2 विकेट। बेसिकली सिर्फ यहाँ पे हसरंगा ही हैं अब कॉमन प्लेयर, बाकी के प्लेयर्स नहीं खेलने वाले, ठीक है। तो ये समझ सकते हो काफ़ी पहले का मैच है, लगभग 1-2 साल हो चुके हैं। श्रीलंका ने एशिया कप में अच्छा किया, उनकी स्टार्ट अच्छी नहीं हुई थी, अफगानिस्तान से हार गई थी, लेकिन उसके बाद यहाँ तक आ गए हैं और फाइनल खेलने वाले हैं। तो ये चीज़ अच्छी है श्रीलंका क्रिकेट के लिए, क्योंकि श्रीलंका क्रिकेट काफ़ी टाइम से उतना अच्छा नहीं कर रहा था। टीम में भानुका राजापाक्सा ने बहुत बढ़िया कंट्रीब्यूशन दिए, चाहे नॉक्स 30 रन की आई हैं, लेकिन मेरे हिसाब से सबसे क्रूशल बल्लेबाज इनके साबित हुए हैं। शनाका ने भी सेम काम किया, राजापाक्सा और शनाका की फिनिशिंग इंपॉर्टेंट रही है, हसरंगा बॉलिंग से इंपॉर्टेंट है, Karunaratne fast bowling allrounder, Theekshana off spinner या फिर असिता फर्नांडो और दिलशान मधुशंका हैं। स्कोरिंग वाइज कुसाल मेंडिस ने इनके लिए बेस्ट स्कोरिंग करी है अभी तक, 2 60 36 57, पिछले 3 मैचेस में रेगुलर स्कोरिंग किया है। निसंका हैज़ बीन डिसेंट, ठीक है, 20 35 और 52 पिछले कुछ मैचेस में। तो यहाँ आप समझ रहे हो असलंका को छोड़ के लगभग सबका कंट्रीब्यूशन आया, गुणतिलका का भी एक मैच में 33 आया, बट मेजरली असलंका फ्लॉप हुए हैं। अब असलंका प्लेयर तो बहुत अच्छे हैं, लेकिन रिसेंट फॉर्म को देखते हुए हो सकता है ये एक्सपेरिमेंट बन जाए, यहाँ पे कोई ना कोई चेंजेस हो जाएं। फॉर एग्जांपल इनके पास धनंजय डी सिल्वा है जो कि बेंच पे बहुत तगड़े प्लेयर बैठे हैं, तो उनको हो सकता है टीम ट्राई करे, वो एक right arm off spin option भी दे देते हैं एक्स्ट्रा श्रीलंका को। बॉलिंग में इनके लिए Dilshan Madushanka has been quite good, 6 विकेटें निकाली हैं, 13 ओवर किए हैं। और आप नोट करोगे तो करुणारत्ने पास 4 विकेटें हैं, तीक्षणा पास 3 विकेटें हैं, हसरंगा पास भी 3 ही विकेट है। तो क्रूशली मधुशंका सबसे अच्छे इनके बॉलर रहे हैं। फर्नांडो पास 2 विकेट, शनाका, पथिराना और असलंका में आप देखोगे असलंका ने केवल 1 बॉल, पथिराना एक मैच खेले थे, 1 ओवर किया था, दसुन शनाका ने 4 ओवर किए हैं। 2 मैच मैंने आपको बताया था इंडिया के आगे शनाका बॉलिंग करते हैं, आप जाके वीडियो देखो इंडिया श्रीलंका की, जहां इन्होंने 2 विकेट निकाली हैं। बार बार यही कह रहा था इंडिया के आगे ये 2 ओवर डाल जाते हैं, विकेट भी ले जाते हैं। श्रीलंका के फुल स्टैट्स प्लस इन्फो दोस्तों, टी ट्वेंटी का रिकॉर्ड आप देख रहे हो। आप यहाँ पे धनंजय डिसिल्वा का रिकॉर्ड देखोगे, लगभग 25 की एवरेज है, 28 विकेट भी है, 10 हाफ सेंचुरीज है इस बंदे के पास। ये प्लेयर बढ़िया है दोस्तों, अगर आते हैं टीम में तो ज़रूर आप ध्यान देना, ठीक है। अब हम पाकिस्तान के ऊपर चलते हैं। टीम काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, टॉप ऑर्डर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इनका, पर्टिकुलरली रिजवान और बाबर। बाबर नहीं चमक रहे तो रिजवान चमक रहे हैं, लेकिन अगर दोनों चमक गए तो बहुत ही तगड़ी टीम लगने लगेगी, क्योंकि दोनों ओपनर बहुत सॉलिड हैं जो कि टाइम लेते हैं लेकिन लंबा खेलते हैं। फ़खर ज़मान इनके लिए हार्ड हिटर हैं, देन ऑब्वियसली अगर अर्ली विकेट चले जाए तो भी यही आते हैं। देन इफ्तिकार अहमद है, शादाब खान, खुशदिल शाह, आसिफ अली, मोहम्मद नवाज, सभी बल्लेबाजी करते हैं और तेज़ रन्स करने के भी केपेबल हैं। इनमें से एक मैच में शादाब को प्रमोट कर दिया गया, एक मैच में खुशदिल को। नॉर्मली आपको यहाँ पे बता दूँ, पहले इफ्तिकार आएंगे, इफ्तिकार के बाद आसिफ, फिर खुशदिल, फिर शादाब आएंगे। तो यहाँ 5 पे शादाब का नाम लिखे क्योंकि लास्ट मैच में आ गए थे, जनरली ये नहीं होगा। लास्ट मैच में जरूर शादाब को प्रमोशन मिला था, हो सकता है आज के मैच में मोस्ट लाइकली यही होगा कि शादाब नीचे आए, आसिफ और खुशदिल में से कोई ऊपर आए। क्यों? क्योंकि इनको भी मौका मिलेगा तभी फाइनल के लिए तैयारी इनकी हो पाएगी। हैरिस रऊफ, नसीम शाह और मोहम्मद हसनैन इनके लिए फास्ट बॉलिंग कर रहे हैं। टीम चाहे तो हसन अली एक ऑप्शन है जिनका रिकॉर्ड पाकिस्तान के सामने बहुत, आप कह सकते हो पाकिस्तान के लिए श्रीलंका के सामने बहुत अच्छा है, क्योंकि आपको ये बता दूं कि कुसाल मेंडिस है वो भी काफ़ी स्ट्रगल किए हुए हैं हसन अली के आगे, ठीक है।
बॉलिंग में मोहम्मद नवाज और शदाब दोनों स्पिनर्स ने काम किया है, 8 और 7 विकेट निकाली है, रेगुलर 4 ओवर देते हैं आपको। नासिम शाह हैं, हैरिस रऊफ है, मोहम्मद हसनैन है। इनमें मोहम्मद हसनैन ने 2 ही विकेट निकाले हैं क्योंकि एक मैच कम खेला बाकियों के मुकाबले, जबकि हैरिस रऊफ 3 विकेट और नसीम शाह 6 विकेट निकाले हैं। अब आप देख रहे हो पाकिस्तान के फुल स्टैट्स प्लस इन्फो, जिसमें टी ट्वेंटी का रिकॉर्ड आपको हर एक प्लेयर का मिला हुआ है। आप यहाँ पे देखोगे तो बॉलिंग में हैरिस रऊफ एक्चुअली काफ़ी ज़्यादा मस्त विकेट टेकर हैं, बट अभी रिसेंट फॉर्म के हिसाब से नसीम शाह ने भी काफ़ी अच्छा किया है और मोहम्मद हसनैन भी एक्सपीरियंस रखते हैं। दोस्तों मैचअप्स में ज़्यादा डेटा नहीं है, सिंपल डेटा है। गुणतिलाका शदाब खान के आगे 2 बार आउट हुए हैं, राजा पाक्सा हसनैन के आगे एक बार और शदाब के आगे एक एक बार आउट हुए हैं, दसुन शनाका हसनैन के आगे एक बार और आसिफ अली हसरंगा के आगे 2 बार आउट हुए हैं। हमें डेटा ये इस मैच का जो मिलेगा वो मैं कलेक्ट करके आपको फाइनल में भी बता दूंगा, ताकि आप बेस्ट से बेस्ट फाइनल में भी करें। इन्हीं टीम्स के बीच में एशिया कप का फाइनल आपको जल्दी खेला जाता दिखेगा। दोस्तों यहाँ पे मैं आपको ये बताना चाहूँगा, ये है एक्सचेंज 22। इसमें आप प्लेयर्स को बाय और सेल कर सकते हो। बाय सेल कर सकते हो। पीयूष भाई इसका क्या मतलब है? दोस्तों इसका मतलब ये है, अगर आपको कोई प्लेयर अच्छा लगता है उसका स्टॉक बाय करो, अगर लगता है कोई प्लेयर नहीं अच्छा करेगा उसको सेल करो। परफॉर्मेंस के हिसाब से आपको विनिंग्स मिल जाएगा। आपका बहुत बेहतरीन एप्लीकेशन है, मस्ट ट्राई कहूँगा आपके लिए, क्योंकि भाई ये ऐसी एप्लीकेशन है जो बहुत जेन्युइन है और यूज़र फ्रेंडली है, यानी आपके लिए, ऑडियंस के लिए सबसे अच्छी। और ये भी बताना चाहूँगा कि बहुत लोग इसको पसंद कर रहे हैं, तो ज़रूर ट्राई करना। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जिन्होंने डाउनलोड नहीं किया एक्सचेंज 22 को। अब इसमें आप किसको ट्राई कर सकते हो टीम में दोस्तों, यहाँ पे देखो असलंका को आप ट्राई कर लेना अगर आज ये खेलते हैं तो। क्यों? क्योंकि हो सकता है कि इनको टाइम मिले अगर ये खेलते हैं तो, और वो टाइम लेके खेलना चाहिए, आज जीतने का प्रेशर नहीं है। बाकी यहाँ पे शनाका और करुणा रत्ने भी ऑप्शंस हैं, लेकिन रेट थोड़े बढ़ गए हैं उनके। हरिस रऊफ एक अच्छी ऑप्शन है, ठीक है, इनके 5 शेयर मैंने लिए हैं, बढ़िया प्लेयर हैं, आपको डेथ में बॉलिंग देते हैं तो कहीं ना कहीं काम के प्लेयर हैं। अगर पाकिस्तान की पहले बल्लेबाजी आ जाए तो खुशदिल शाह को भी ट्राई कर सकते हो, लेकिन प्रोवाइडेड अगर पहले बल्लेबाजी आए तो बेहतर रहेगा, ठीक है। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। दोस्तों विकेट कीपिंग में जो ऑप्शंस आ रहे हैं रिजवान और कुशाल मेंडिस, क्योंकि चांदीमल अभी खेल नहीं रहे तो यही दोनों बेस्ट ऑप्शंस हैं और ये दोनों ही ओपनिंग पर हैं एंड विकेट कीपिंग भी आपको दे रहे हैं। अब इस लिहाज से दोनों ही क्रूशल हो जाते हैं क्योंकि पॉइंट पोटेंशियल एक ओपनर का अच्छा होता है, विकेट कीपर एडिशनल पॉइंट्स दे सकता है, तो दोनों में कोई कमी नहीं है, दोनों ही अपनी अपनी टीम के हाईएस्ट स्कोरर रहे हैं इस टूर्नामेंट में। तो विकेट कीपिंग सेक्शन काफ़ी डोमिनेंट सेक्शन है और रिजवान और कुशाल मेंडिस दोनों को मैं लेकर चलने वाला हूँ। ड्रॉप करना हुआ तो रिस्क लेके आप कुशाल मेंडिस को ड्रॉप कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों आगे बढ़ते हैं। बल्लेबाजी में आप पास जो ऑप्शन आ रही है पथुम निसंका, फ़खर जमान, भानुका राजापाक्सा। अब देखो सबकी मैं आपको खास बात भी बता दूंगा और सबकी आपको वीकनेस भी बता दूंगा, और ऑफकोर्स बाबर आजम ओपनिंग पे। मैं यहाँ दनुष्का गुणातिलका को नहीं ले रहा क्योंकि ये टू डाउन है, अनलेस कोई चेंज हो जाए, बाई चांस ये ओपनिंग हो जाए तो मैं नहीं सोचने वाला क्योंकि ये टू डाउन पे हैं। खुशदिल शाह फिनिशिंग कर रहे हैं लेकिन डिफरेंशियल बन सकते हैं आज के मैच में, ठीक है।
चरिथ असलंका वन डाउन है, बढ़िया प्लेयर है, आज टाइम मिला तो आप इनको समझना कि अच्छा परफॉर्मेंस दे सकते हैं इस एशिया कप में। अभी तक आज के मैच में ही सबसे कम प्रेशर होगा, क्योंकि भाई अब फाइनल यही दोनों टीम्स खेलने वाली है। अगर असलंका को मौका मिला तो वो वक्त लेके खेलना चाहेंगे, फॉर्म में आना चाहेंगे। सो असलंका को ग्रैंड लीग में ट्राई करना, स्मॉल लीग में चाहे इग्नोर कर दो। यहाँ पे मतलब लेना है तो भी बहुत फोर मेंबर टाइप में ले सकते हो। अजहर अली यहाँ पे, माफ़ करना, आसिफ अली जो कि फिनिशर हैं, अजहर अली तो भाई टेस्ट मैच के प्लेयर हैं, आप कहाँ ले आए पीयूष भाई उनको? अरे मेरा मतलब आसिफ अली दोस्तों, आसिफ अली देखो प्लेयर तो बढ़िया है आप देखोगे, लेकिन इनको बस 10 से 15 बॉल मिल रही है खेलने के, इससे ज़्यादा मिल नहीं रही चाहिए। इंपैक्टफुल परफॉर्मर हैं, कैचेस अच्छे करते हैं, रनआउट्स में आते हैं, आपको याद होगा इन्होंने डायरेक्ट हिट मारा था बहुत अच्छा इंडिया के आगे, तो प्लेयर बढ़िया है, बट वही बात आ जाती है कि काफ़ी नीचे हैं, जिस वजह से हम नहीं ले पा रहे। नुवानिंदो फर्नांडो, अशन बंदारा, हैदर अली को भी यही रीज़न है कि मौका नहीं मिला कि हम नहीं लेंगे। ठीक है, अब जो बेस्ट ऑप्शन लगे, ये टॉप फोर इनका बेस्ट है, आप चार में से किन्हीं तीन को लेके चलना। पीयूष भाई क्या हम चारों को ले सकते हैं? ले सकते हो, लेकिन मैं सजेस्ट करूंगा तीन को ही लेके चलो, क्योंकि हमारे पास ऑलरेडी दो विकेट कीपर हैं, हमें बॉलर भी चार लेने की कोशिश करनी है, क्योंकि भाई बाबर देखोगे ओपनर हैं और मेरे हिसाब से इन चारों में क्या सभी बल्लेबाजों में जो आज खेल रहे हैं सबसे बड़ा नाम है, तो उनको तो मैं लेके चलूँगा। मैं मानता हूँ पिछले थ्री मैचेस में फ्लॉप हुए हैं, बट बाबर आजम तो बाबर आजम है पीयूष भाई, हम भी लेके चलेंगे आपके साथ। हाँ यार क्रूशल प्लेयर है, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। देन यहाँ भानुका राजापाक्सा है जो थ्री डाउन पे आ रहे हैं और पाकिस्तान की स्पिन बॉलिंग बढ़िया है, लेकिन ये स्पिन को और बढ़िया खेलते हैं। क्या मैचअप्स का इनको एडवांटेज मिलेगा पीयूष भाई? देखो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स नवाज हैं, मैचअप का एडवांटेज भानुका राजापाक्सा का हुआ क्योंकि लेफ्ट हैंडर हैं, फ़ायदा मिलेगा। देन लेग स्पिनर हैं शादाब खान, बॉल अंदर को स्पिन होगी बिल्कुल, तो भी राजापाक्सा को फ़ायदा मिलेगा, लेग स्पिनर है। हालांकि शादाब खान देखोगे अगर लेफ्ट हैंडर्स को सेवेंटी परसेंट गुगलीज डालते हैं, तो ऐसा है कि मैचअप वहाँ पे जो थोड़ा सा है उलटफेर हो सकता है, ऐसा नहीं है कि शादाब इनको कंट्रोल नहीं कर सकते। हैविंग सेड दैट इनकी फॉर्म बहुत अच्छी है, लेकिन निसंका ओपनर है और ओपनर को टाइम ज़्यादा मिलता है, एक दो एज भी लग के अगर चौके चले जाए, ओपनर का फील गुड फैक्टर होता है पावर प्ले में बड़े रन करने का। दिस इज़ द रीज़न मैं निसंका के साथ गया हूँ। हालांकि निसंका की जगह राजापाक्सा भी आप कर सकते हो। फ़खर ज़मान, राजापाक्सा, ये आपका कॉल है। फ़खर ज़मान का क्या है, he is always in catching positions. आपने देखा होगा इंडिया के सामने कैचेस ड्रॉप किए थे, ड्रॉप किए लेकिन थे तो कैचिंग पोजीशंस में ही ना, और पिछले मैच में आई थिंक एक दो कैच किए भी हैं। So Fakhar Zaman is crucial in that aspect, ज़्यादा पॉइंट दे जाते हैं और वन डाउन है। हालांकि मेरा मन था राजापाक्सा ताकि पाकिस्तान के ज़्यादा बॉलर ले पाऊँ, but I have gone simply with Fakhar Zaman right now. ठीक है, ये बल्लेबाजी की मेरी एक्सप्लेनेशन थी आपके लिए। ऑलराउंडर में भैया मुझे ये तो चाहिए ही चाहिए, मैं इनको एक तरह से बॉलर ही मान के चल रहा हूँ, लेकिन चार चार ओवर मुझे दे रहे हैं इसलिए क्योंकि ये बल्ले से भी यहाँ पे परफॉर्मेंस दे सकते हैं, वो एडिड एडवांटेज है। अब बल्लेबाजी आए ना आए, ये आपको चार ओवर दे रहे हैं, इस वजह से आपकी टीम में होने ही चाहिए। अब देखो पीयूष भाई आपने ये तीन को ले लिया, अब हम करुणा रत्ने तो ले ही नहीं सकते। यही रीज़न है कि मैं करुणा रत्ने को नहीं ले पाऊँगा, क्योंकि हमें शदाब चाहिए चार ओवर, नवाज चाहिए चार ओवर, हसरंगा चाहिए चार ओवर, और सब लोअर ऑर्डर में बल्लेबाजी भी कर सकते हैं।
अब क्रूशल प्लेयर देखोगे इनमें सबसे ज़्यादा तो मेरे हिसाब से श्रीलंका के लिए तो वनिंदु हसरंगा ही हैं, क्योंकि भाई वो उनकी टीम के आप कह सकते हो हीरे हैं, मेन बॉलर हैं। नवाज़ ने इस टूर्नामेंट में दिखाया है कि क्यों वो जवाज़ हैं, और यहाँ पे शादाब खान तो क्रूशल ऑलराउंडर है ही। तीनों को लेके चलना है। करुणारत्ने मीडियम करते हैं, लास्ट मैच में ट्वेंटी ओवर भी डाल दिया था, ख़राब ऑप्शन नहीं है, ट्राइबल रहेंगे, बिल्कुल मना ही नहीं है। उस केस में आपको फिर कुसाल मेंडिस को लीव करना पड़ेगा दोस्तों, ये चक्कर पड़ रहा है, ठीक है। अब शनाका का भी सेम रीज़न है, बट मैं इनके ऊपर करुणारत्ने को थोड़ा प्रेफर कर लेता। बल्लेबाजी में ज़्यादा अच्छे कौन है? शनाका। गेंदबाजी में करुणारत्ने, ठीक है। इफ्तिखार अहमद का तो सवाल ही नहीं पैदा होता क्योंकि हम इनको ले नहीं पा रहे, ठीक है। हालांकि ये ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। बाकी अब दोस्तों बॉलिंग पे आते हैं। देखो बॉलिंग में आपको यहाँ पे हरिस रऊफ, नसीम शाह चाहिए ही चाहिए। हसनैन के ऊपर मैंने इसलिए पिक किया है क्योंकि ये रेगुलर ट्वेंटी ओवर डाल रहे हैं और ये नाइनटीन, इन ओवर्स में ज़्यादा चांस है। मानना हसनैन भी अठारह डाल रहे हैं, माना इन्होंने मैचअप्स में भी आपका नाम दिखा क्योंकि नसीम शाह और हरिस रऊफ ज़्यादा खेले ही नहीं श्रीलंका के आगे, बट प्लेयर दोनों बढ़िया हैं और इनफॉर्म है, विकेट टेकर हैं। हरिस रऊफ ने विकेट आप देखोगे लास्ट मैच में लिए भी और ट्वेंटी ओवर कर रहे हैं तो और क्रूशल हैं। अब यहाँ पे दोस्तों एक्चुअली स्टार्ट में मैंने क्या किया था मैं आपको बता दूं, पहले मैंने राजा पाक्सा को लिया था और साथ में हसनैन को कर दिया था, लेकिन क्योंकि अब मैं फ़खर ज़मान को ले रहा हूँ, मुझे श्रीलंका के ही बॉलर लेने होंगे। ऑप्शंस आते हैं दिलशान मधुशंका, तीक्ष्णा और फर्नांडो। फर्नांडो ने इन दोनों से ओवर कम डाले हैं, क्योंकि ओवर कम डाले हैं, कई बार ओवर कटते हैं, तो यही दोनों ज़्यादा अच्छे ऑप्शंस बनी अगर सोच के चलोगे तो। पीयूष भाई बिल्कुल ये दोनों फिर बेहतर ऑप्शन बने, लेकिन पिच को देखते हुए फास्ट बॉलर ने ज़्यादा अच्छा किया। ये दुबई की विकेट है, शारजा की होती तो सीधा तीक्ष्णा लेते। अब तीक्ष्णा का क्या एडवांटेज है, ये आपको चार ओवर देते हैं और लेफ्ट हैंडर्स के आगे बढ़िया कर लेते हैं, ठीक है। क्या पाकिस्तान की टीम में लेफ्ट हैंडर है? वन डाउन पे आपको फ़खर दिख रहे हैं, ठीक है। ज़रूरत पड़ने पे इनके पास नवाज़ हैं और खुशदिल शाह भी हैं मिडल में, ठीक है। तो वहाँ तीक्ष्णा को बॉलिंग मिल सकती है अच्छी खासी, और लगभग दूसरा ओवर डाल रहे हैं, ये दूसरा नहीं भी डालते मैच में तो और पॉइंट पोटेंशियल मेरे हिसाब से हाई हो जाएगी, क्योंकि Theekshana is very good bowler. But Piyush भाई दिलशान मधुशंका यार डेथ में बढ़िया बॉलिंग कर रहे हैं, विकेट भी निकाल रहे हैं, रेगुलर डेथ में आ रहे हैं, तो क्यों ना सेफ जाएँ दिलशान मधुशंका के साथ। मैं भी वैसे ही गया हूँ दोस्तों। अगर श्रीलंका की पहले बॉलिंग होती है फिर तो मैं यहाँ पे मधुशंका को ही लूँगा। अगर बाद में होती है, यानी कि अगर यहाँ पे श्रीलंका डिफेंड कर रहा है, क्योंकि फिर उस केस में डेथ ओवर उतना इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा, आप समझ रहे हो। श्रीलंका की अगर पहले बॉलिंग है फिर तो चाहिए जितने मर्जी रन खाए, ट्वेंटी ओवर आएगा ना मधुशंका का। लेकिन अगर श्रीलंका की पहले बल्लेबाजी है, ठीक है, और बाद में वो डिफेंड कर रहे हैं, उस टाइम पे मधुशंका का ट्वेंटी ओवर आएगा गारंटी नहीं है। अगर पाकिस्तान ख़राब खेलेगी तभी आएगा, क्या पता पाकिस्तान पहले ही चेस कर दे, जिस वजह से उस केस में तीक्ष्णा ले सकते हो। मैंने उम्मीद करता हूँ सब कुछ अच्छे से बारीकी से एक्सप्लेन किया ताकि आप बेस्ट कर पाएँ अपना।
कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की ऑप्शंस मैं आपको दोस्तों बता दूँ अब। यहाँ पे रिजवान एक बहुत अच्छी ऑप्शन है, हसरंगा ऑप्शन है, शदाब, नवाज और बाबर ऑप्शन है। ये पांच ऑप्शंस में करोगे तो बेस्ट रहेगा। मैंने अपनी कप्तानी अभी के लिए वनीदू हसरंगा को दी है और वाइस कैप्टनसी रिजवान को दी है। दोनों मल्टी रोल करते हैं, ये ओपनिंग प्लस विकेट कीपिंग, ये आपको लोअर ऑर्डर में बल्लेबाजी दे देंगे, ठीक है, एंड आपको चार ओवर भी देंगे वनीदू हसरंगा। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो के थ्रू आपको कुछ हेल्प हुई। अगर आपको लगता है कुछ हेल्प हुई है तो एक लाइक ज़रूर करना और वीडियो भी शेयर करते रहना, दोस्तों को बता देना cric11 forecast is back, regular video आ रही हैं, ज़रूर लाइक करो।